आज हम बनाएँगे व्रत में खाई जाने वाली एप्पल मिठाई। तो बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनती है ये मिठाई। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने आधा कटोरी चीनी लिया है और इलायची के दाने डाल देंगे फ्लेवर के लिए। और इसी कटोरी से हमें सारा मेज़रमेंट करना है। आप इसी तरीके से एक बर्तन सेट कर लें और उसी से सारा मेज़रमेंट करें। तो चीनी का पाउडर हमने बना लिया है और उसी कटोरी से हम लेंगे एक कटोरी साबूदाना। ये व्रत में खाया जाने वाला साबूदाना है और कढ़ाई को गैस पे रखेंगे, फ्लेम को ऑन करके साबूदाना डायरेक्ट इसी में डाल देंगे और लो फ्लेम पर इसको हमें तीन से चार मिनट तक रोस्ट करना है। इसमें हम घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसी तरीके से हम इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे और जैसे जैसे ये रोस्ट होगा वैसे वैसे अपना कलर चेंज कर देगा, थोड़ा सा पीला सा दिखने लगेगा और फूल भी जाता है। तो देखिए तीन से चार मिनट का समय हो चुका है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका हम पाउडर बनाएँगे। कच्चे साबूदाना का इतना बढ़िया पाउडर नहीं बनता है जितना बढ़िया बनता है इस तरीके से रोस्ट करने से। तो आप रोस्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें और इसका हम पाउडर बना लेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा पाउडर बना है। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। अगर आप व्रत के लिए ना बना रहे हो तो आप रिफाइंड ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे, साबूदाना का पाउडर डालेंगे। लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। इस स्टेप को आप स्किप करना बिल्कुल भी ना भूलें, बहुत ही ज़रूरी है। इस स्टेप को करने से मिठाई में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो देखिए पाउडर हमारा रोस्ट हो चुका है, इसको भी हम प्लेट में निकाल के रख देंगे। और फिर से हम वही कढ़ाई लेंगे और इसको धो लेंगे और इसी में डालेंगे हम दो कप दूध। जिस कटोरी से हमने मेज़रमेंट किया है उस कटोरी से आप दो कटोरी दूध लेंगे। और इसको बढ़िया से बॉयल आने के बाद इसमें हम डाल देंगे फ्रेश मलाई जो हमने फेंट के रखी है और इसको भी दूध के साथ बढ़िया से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे अपना साबूदाना का पाउडर। इसको थोड़ा-थोड़ा करके हमें डालना है क्योंकि बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा होने लगता है और इसमें गांठें सी पड़ने लगती हैं। तो देखिए इस तरीके से गांठें सी पड़ने लगती हैं तो इस तरीके से हमें लगातार चलाते हुए इसको मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा पाउडर डालते रहना है। अगर गांठें पड़ भी गई हैं तो आप इस तरीके से लगातार जब चलाते रहेंगे तो गांठें टूट जाएँगी और अगर नहीं टूटती हैं तो आप स्पैचुला की हेल्प से इनको दबा दीजिए, तभी अच्छे से टूट जाती हैं। और इस तरीके से लगातार हमें इसे चलाते रहना है गाढ़ी कंसिस्टेंसी होने तक। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे लेमन येलो फूड कलर।
और इसको भी बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो देखिए मिक्सचर कढ़ाई छोड़ने लगा है और अब हम इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ठंडा होने के लिए। इस मिक्सचर को भी हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है और थोड़ा सा पोर्शन लेके इसे लड्डू का शेप देंगे। इस तरीके से हाथों से और हथेलियों से घुमाते हुए इसे गोल गोल हमें बनाना है और थोड़ा सा फिंगर से इसे पुश कर देंगे और यहाँ पर हम लगा देंगे एक लौंग और इसको बिल्कुल एप्पल का शेप देने के लिए इसमें हम लगा देंगे इस तरीके से एक छोटी सी लीफ। और आप लीफ की जगह पे यहाँ पर पिस्ता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल लीफ जैसा ही दिखता है। और फिर से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे, गोल गोल घुमाएंगे और इस तरीके से लौंग लगा देंगे। फिर से हम एक लीफ लगा देंगे। तो देखिए बिल्कुल बन गई हमारी एप्पल मिठाई। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सब।